जैसे कि पिछले लेसन में मैंने आप लोगों को Adobe InDesign के अंदर टेक्स्ट को क्रिएट करना और मॉडिफाई करना और फॉर्मेट करना सिखाया। उसी तरह इस लेसन के अंदर हम लोग इमेजेस के ऊपर बात करेंगे और हम लोग सीखेंगे कि हम Adobe InDesign के अंदर इमेजेस को किस तरह से प्लेस कर सकते हैं और इमेजेस के लिए हम फ्रेम्स किस तरह से क्रिएट करेंगे और उनको मॉडिफाई किस तरह से करेंगे। इसके अलावा हम देखेंगे कि हम इमेजेस को लिंक किस तरह से करते हैं और इसके अलावा टेक्स्ट रैप का एक और फीचर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो चलें चलते हैं Adobe InDesign की तरफ और एक्सप्लोर करते हैं InDesign को। अच्छा जी, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं यहाँ से कि हम लोग टूल बार के अंदर जाके ये हमारे पास जो एक टूल है इसको एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं, रेक्टेंगल फ्रेम टूल और एलिप्स फ्रेम टूल और इसके अलावा पॉलीगॉन फ्रेम टूल। अच्छा, ये बेसिकली वो फ्रेम टूल है जिसकी मदद से हम इमेजेस को InDesign के अंदर प्लेस करते हैं। अब ये मैंने एक इमेज के लिए एक फ्रेम ले लिया है, इसके ऊपर आपको एक क्रॉस बना हुआ नजर आ रहा है। अच्छा, बेसिकली सेम वही प्रोसीजर है जिसकी मदद से हमने InDesign में टेक्स्ट को प्लेस किया था, सेम उसी प्रोसीजर से हम लोग इमेज को भी InDesign के अंदर प्लेस कर सकते हैं। फाइल में जाके अगर आप प्लेस के बटन को क्लिक करें तो इस तरह से भी, और कंट्रोल डी को प्रेस करके भी यहाँ पे मेरे पास एक ही इमेज पड़ा हुआ है। इस इमेज को मैं ओपन करता हूँ और ये देखें ये इमेज जो है ये मेरे पास यहाँ पे इस बॉक्स में आ गया। अच्छा, यहाँ पे अब मुझे एक मसला आ रहा है कि मेरा जो फ्रेम है वो छोटा है और जबकि मेरा जो इमेज है वो बड़ा है। अगर मैं इसको यहाँ सेंटर से इसको मैं होल्ड करूँ और इसको मैं मूव करूँ तो मैं देख सकता हूँ कि मेरा इमेज जो है वो काफ़ी बड़ा है और जबकि फ्रेम जो है वो मेरा छोटा है, तो मेरा इमेज प्रॉपरली फिट इन नहीं हो पाया इस फ्रेम के अंदर। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम क्या करते हैं जी, हम ऑब्जेक्ट में जाते हैं और यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन है फिटिंग की। इसमें डिफरेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जैसे कि फिल फ्रेम प्रोपोर्शनेटली, इसकी मदद से जो फ्रेम है वो प्रोपोर्शनेटली फिल हो जाएगा। और ये देखें ये जो मेरा इमेज था जो मैं लाना चाह रहा था, प्लेस करना चाह रहा था अपने इस फ्रेम में, वो एग्जैक्टली यहाँ पे आ गया। मैं कंट्रोल ही करता हूँ और दोबारा यहाँ पे जाके आपको एक आधी और ऑप्शन बताता हूँ। ये डिफरेंट ऑप्शंस हैं, ये आप एक्सप्लोर कर लीजिएगा। बेसिकली ये ऑप्शंस इसी मकसद के लिए हैं कि हम अपने इमेज को अपने फ्रेम के अकॉर्डिंगली या अपने फ्रेम को अपने इमेज के अकॉर्डिंगली किस तरह से फिट कर सकते हैं। यहाँ पे ये देखें फिट कंटेंट टू फ्रेम है, और इसी तरह हमारे पास यहाँ पे फिटिंग के अंदर ऑप्शन मौजूद है फिट फ्रेम टू कंटेंट। अब ये फ्रेम टू कंटेंट किया तो ये देखें क्योंकि कंटेंट बहुत बड़ा है, इमेज बहुत बड़ा है, तो वो फ्रेम उसके साइज़ के अकॉर्डिंगली चला गया, लेकिन इमेज हमारे पेज से बाहर चला गया, तो ये अभी इस वक्त फ़िलहाल हम नहीं करेंगे। इस वक्त मैं प्रेफर करूँगा कि मैं इस वक्त सिर्फ और सिर्फ इसको फिल फ्रेम प्रोपोर्शनेटली कर लूँ, ठीक है जी। अच्छा, अब इसके अलावा मैं आपको एक और बात बताता चलूँ, अगर मैं इसको फ्रेम को बड़ा छोटा करना चाहूँ तो देखें यहाँ से मैं इसको जो है वो रीस्केल कर सकता हूँ, लेकिन अब मसला ये आ रहा है कि मेरा जो इमेज है वो उसके साथ रीस्केल नहीं हो रहा। तो इसके लिए क्या करना है, हम जब भी सिलेक्ट करेंगे किसी भी फ्रेम के अंदर मौजूद इमेज को, तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल और शिफ्ट को होल्ड करेंगे। अगर हम कंट्रोल और शिफ्ट को होल्ड रखते हैं तो ये देखें हमारा वो जो फ्रेम है और जो इमेज है दोनों आपस में बिल्कुल एक दूसरे के साथ कनेक्ट रहते हुए, बिल्कुल एक दूसरे के साथ ताल्लुक में रहते हुए ये जो हैं दोनों रीस्केल हो सकते हैं और बड़े छोटे हो सकते हैं। अच्छा, इसी तरह से हमारे पास यहाँ पे जिस तरह ये रेक्टेंगुलर फ्रेम है, इसी तरह से ये इलिप्टिकल फ्रेम है और पॉलीगोनल फ्रेम है। कंट्रोल डी आप लोगों को मैं बता चुका हूँ कि ये प्लेस की हमारे पास InDesign में शॉर्ट की है, और मैं यहाँ से आके ये इस इलिप्टिकल जो हमारा ये एक फ्रेम आया इसमें प्लेस करता हूँ। अगेन ऑब्जेक्ट में जाके मैं इसको प्रोपोर्शनेटली इसमें फिट कर लेता हूँ। तो इस तरह से जनाब अली हम लोग कोई भी जो इमेज है उसको फिट इन कर सकते हैं और उसको किसी भी इमेज को ला के प्लेस कर सकते हैं फ्रेम के अंदर, और फिर हम उनको फ्रेम को और इमेज को रीस्केल कर सकते हैं। अच्छा, अब ये एक डिज़ाइन मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे बना के रखा हुआ है और ये कुछ ग्लोबल बिजनेस ट्रेंड्स के हवाले से, और मैंने इसमें कुछ एक इलस्ट्रेशन हल्की सी ली हुई है, इसके अलावा एक इमेज है, एक क्लिप आर्ट सॉर्ट ऑफ है, और इसके अलावा कुछ टेक्स्ट मैंने जो है वो ले रखा है। अच्छा, मैं अब यहाँ पे आपको जो चीज़ समझाना चाह रहा हूँ वो है लिंकिंग, कि हम इमेजेस को लिंक अप किस तरह से करते हैं। ये देखें यहाँ पे हमारे पास लिंक्स का एक मेन्यू मौजूद है। इसमें अगर हम जाएं तो देखें, मैं किसी भी अगर इस लिंक के ऊपर सेलेक्ट करता हूँ, यानी कि क्लिक करता हूँ, तो ये देखें नीचे पूरी डिटेल आ रही है उस लिंक की। अच्छा, बेसिकली ये देखें ये जो टेक्स्ट है ये तो लिंक्ड अप नहीं है, यहाँ पे ये जो एक इमेज, एक इलस्ट्रेशन और एक क्लिप आर्ट, ये तीन जो मेरे आइटम्स हैं यहाँ पे इस डिज़ाइन में, ये मैंने एक्चुअली कहीं और से उठा के इस InDesign की फाइल में लिंक अप किए हुए हैं। देखिए मैं आपको ये समझाता चलो, InDesign की जो फाइल होती है ना वो इस तरह से होती है कि ये कोई भी चीज़ अपने अंदर खुद से एम्बेड नहीं करता। InDesign जो है ये क्या करता है कि ये फाइल्स को अपनी जगह पे पड़े रहना देता है और उनको लिंक अप कर लेता है, लिंक कर लेता है अपने फाइल के अंदर, और उन लिंक्स की बेस पे वो जो इमेजेस या इलस्ट्रेशंस या क्लिप आर्ट या आइकॉन्स या वेक्टर्स जो भी चीज़ें होती हैं वो इसकी लेआउट में मौजूद रहती हैं। तो अब ये देखें यहाँ पे ये तीनों चीज़ें जो हैं इनके लिंक्स मौजूद हैं और इनकी डिटेल्स मौजूद हैं। अच्छा, मैं करने क्या लगा हूँ, ये जो मेरे पास एक इमेज मौजूद है। मैं क्या करता हूँ कि मैं इसकी एक्चुअल डेस्टिनेशन पे जाके इस इमेज को डिलीट कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पे मेरे पास एक क्वेश्चन मार्क बना हुआ आ गया, ठीक है जी, और ये कह रहा है जी मिसिंग लिंक, यानी कि लिंक मिस हो गया और अब ये हमसे उस लिंक को रीलिंक करने के लिए कह रहा है। तो जनाब मैं इसके ऊपर अगर क्लिक करूं तो ये मैं, मुझे रीलिंक करने के लिए कहेगा। इसी तरह से मैं यहाँ से आके इस बटन की मदद से भी रीलिंक कर सकता हूँ। तो ये दोनों तरीके ठीक है रीलिंक करने के लिए। इस क्वेश्चन मार्क पे मैं क्लिक करता हूँ। अभी फ़िलहाल मैंने उस इमेज की एक और कॉपी पहले से बना के रखी हुई है, तो मैं इसको जाके ओके करता हूँ और अब ये देखें वो जो क्वेश्चन मार्क आया था वो बेसिकली हट गया है। तो ये मैंने क्या किया है कि मैंने पहले एक जो इमेज है उसको इरेज किया उसकी एक्चुअल डेस्टिनेशन से। अक्सर ये होता है कि हम जब कोई डिज़ाइन बना रहे होते हैं ना, तो हम जो एक्चुअल प्लेस होती है, एक्चुअल डेस्टिनेशन होती है, फोल्डर होता है जिसमें हमने इमेजेस वगैरह रखे होते हैं, वो कहीं आगे पीछे हो जाता है या डिलीट हो जाता है। उस सूरत में हम इस तरह से InDesign में अपने इमेजेस को रीलिंक कर सकते हैं। दोबारा से हम उनका लिंक दे के उनको ढूंढ के हम उनको लिंक अप करके अपनी फाइल जो है उसको प्रॉपर वापस असल हालत में लेके आ सकते हैं। तो ये बेसिकली लिंक की हमारे पास एक ऑप्शन है। अच्छा, मैं यहाँ पे एक आपको टिप देता चलूँ कि हमेशा कोशिश करें कि अपने इमेजेस को या अपनी इलस्ट्रेशंस या जो भी चीज़ें आप बाहर से ला के InDesign में रख रहे हैं उनको एम्बेड कर लें। एम्बेड करने का क्या तरीका है, राइट क्लिक करें यहाँ पे, इसको मैंने सेलेक्ट किया हुआ है इस लिंक को, ये जो मेरा इलस्ट्रेशन है, यहाँ पे ऑप्शन है जी एम्बेड लिंक। ये देखें जैसे ही मैं एम्बेड लिंक करता हूँ तो ये जो चेन का एक साइन यहाँ पे बना हुआ है ये ख़त्म हो जाता है। इसका मतलब है कि अब इस मेरी इलस्ट्रेशन को लिंक की ज़रूरत नहीं है और ये अब एम्बेड हो चुकी है मेरे इस फाइल के अंदर। तो अब लिहाजा इसको मैं आ, मुझे कोई टेंशन नहीं रहेगी कि अगर ये जहाँ पे मौजूद है वहाँ से अगर डिलीट भी हो जाती है तो मेरी फ़ाइल डिस्टर्ब नहीं होने वाली InDesign में, और बिल्कुल ये एम्बेड हो चुकी है मेरी फ़ाइल के अंदर। तो आप भी जब भी कोई इलस्ट्रेशन या इमेज वगैरह यूज़ करें उसको एम्बेड कर लें InDesign में। अच्छा जी, इसी तरह से एक और छोटी सी जो चीज़ हमारे पास अवेलेबल है यहाँ पे वो ये है कि मैं ये जहाँ पे मैंने इलस्ट्रेशन रखी हुई है इसके ऊपर जाता हूँ और यहाँ पे फॉर एग्जांपल ये टाई का कलर जो है ये मैं यहाँ से चेंज कर देता हूँ और कंट्रोल एस करता हूँ। अब देखिएगा जैसे ही मैं सेव करूँगा थोड़ी देर में ये जो मैंने जो एक्चुअल डेस्टिनेशन में जहाँ पे मैंने कलर जो है वो चेंज किया इलस्ट्रेटर में, तो यहाँ पे हमारी जो लिंक्ड अप फाइल है इसके अंदर भी हमारा ये जो टाई का कलर है ये चेंज हो जाना चाहिए। अच्छा, इस वक्त I think ये इसलिए चेंज नहीं हो रहा क्योंकि मैं इसको एम्बेड कर चुका हूँ, तो मैं इसको अनएम्बेड करता हूँ, दोबारा मैं इसको लिंक अप करता हूँ उसी फाइल के साथ। ठीक है जी, इसको मैं रीलिंक कर लेता हूँ अपनी पुरानी फाइल के साथ जो मेरे पास यहाँ पे मौजूद है।
ये अब ये दोबारा रीलिंक हो चुकी है। अब ये मैं यहाँ से आके कोई भी चीज़ अगर चेंज करता हूँ, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं ये टाई का कलर ले लेता हूँ और इसको मैं चेंज करता हूँ, ब्लू कलर दे देता हूँ मैं, और इसको मैं सेव करता हूँ। ये देखें जैसे ही मैंने उसको रीलिंक प्रॉपरली किया है तो फ़ौरन जो मेरी टाई है उसका कलर यहाँ पे करेक्टर की टाई का कलर चेंज हो गया। तो अब इससे पता चला कि मैं एक्चुअल फाइल में जाके जो भी चेंज करूँगा, अगर तो वो फाइल लिंक्ड अप है, ये वाला साइन लिंक का नज़र आना चाहिए, एम्बेडेड नहीं होना चाहिए, वो जो हमारा इलस्ट्रेशन है वो एम्बेडेड नहीं होनी चाहिए, वो लिंक्ड अप होनी चाहिए। अगर वो लिंक्ड अप है अपनी ओरिजिनल डेस्टिनेशन फाइल से, तो जो चेंज हम वहाँ पे करेंगे वो चेंज ऑटोमेटिकली यहाँ पे खुद ब खुद ही ये रजिस्टर हो जाएगी, InDesign उसको पिक कर लेगा। अच्छा, ये सारा कुछ मैंने आपको बताया प्लेसिंग इमेजेस के हवाले से और लिंकिंग के हवाले से। अब एक आखिरी छोटी सी टिप मैं आपको देना चाह रहा हूँ टेक्स्ट रैप के हवाले से। ये हमारे पास एक ऑप्शन अवेलेबल है टेक्स्ट रैप की, जो कि आपको विंडो के अंदर यहाँ पे अवेलेबल होती है और इसकी शॉर्ट की है कंट्रोल ऑल्ट डब्ल्यू। अच्छा, अब ये देखें मैंने यहाँ पे रखा हुआ है एक फुटबॉल का इमेज और इसके अलावा यहाँ पे ये मेरे पास बैकग्राउंड पे एक पैराग्राफ मौजूद है जी टेक्स्ट के हवाले से। अच्छा, मैं क्या करता हूँ, मैं इन दोनों को सिलेक्ट करता हूँ इस तरह से ड्रैग करके और मैं इनको जनाब अली रैप करता हूँ। ये मेरे पास कुछ ऑप्शंस अवेलेबल हैं टेक्स्ट रैप की, इनको ज़रा देख लेते हैं। पहली ऑप्शन है नो टेक्स्ट रैप, यानी कि टेक्स्ट रैप नहीं होगा। दूसरी ऑप्शन है रैप अराउंड बाउंडिंग बॉक्स, यानी कि ये जो बॉक्स है जो कि बाउंड्री वाला बॉक्स है इस इमेज का, उसके इर्द गिर्द टेक्स्ट जो है वो रैप हो जाएगा। अच्छा, इसके बाद रैप अराउंड ऑब्जेक्ट शेप, यानी कि जो ऑब्जेक्ट की एक्चुअल शेप है, जिस समय ये जो फुटबॉल की शेप है इसके इर्द गिर्द जो टेक्स्ट है वो रैप हो जाएगा। जिस तरह से अगर मैं ये इस शेप पे आके क्लिक करूं और यहाँ पे ये नीचे एक और मेरे पास ऑप्शन है ऑफसेट की, अगर इसको मैं बढ़ा के आपको दिखाऊं तो ये देखें, आप लोग देख सकते हैं कि ये स्पेस क्रिएट हो गई है। मेरा जो टेक्स्ट है उसकी रैपिंग जो है टेक्स्ट और इमेज के दरमियान थोड़ी सी स्पेस क्रिएट हो गई है और ये बड़ा खूबसूरत इफेक्ट लग रहा है। और ये इससे मिलती जुलती चीज़ हम लोगों ने, आपको याद हो तो अडोबी इलस्ट्रेटर में भी टेक्स्ट रैप के अंदर देखी थी, तो ये तकरीबन कुछ उसी किस्म की चीज़ है। इसी तरह से हमारे पास यहाँ पे जंप ऑब्जेक्ट की एक ऑप्शन है। इसमें क्या होगा कि टेक्स्ट जो है वो उस ऑब्जेक्ट की स्पेस को छोड़ के जंप करके आगे चला जाएगा और इसी तरह से jump to next column, text जो है वो नेक्स्ट कॉलम के अंदर चला जाएगा। तो ये हमारे पास कुछ टेक्स्ट रैप के हवाले से बड़ी इंटरेस्टिंग सी ऑप्शन थी InDesign के अंदर, जो कि मैंने आप लोगों को बताई। जी, तो इस लेसन में हम लोगों ने सीखा कि हम लोग इमेजेस को किस तरह से लिंक अप कर सकते हैं, किस तरह से हम इमेजेस के लिए फ्रेम्स क्रिएट करते हैं, उनको हम रीस्केल किस तरह से कर सकते हैं और हमने इमेजेस को किस तरह से एडिट करना होता है और किस तरह से हम उनको प्लेस करते हैं, ये सारा कुछ हमने देखा। इसके अलावा हमने टेक्स्ट को रैप करना भी सीखा InDesign में। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके लिए ये चीज़ बहुत हेल्पफुल साबित होगी। आप लोगों ने इसकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। नेक्स्ट लेसन में InDesign के हवाले से कोई नई चीज़ डिस्कस करेंगे।